इस वीडियो में दी हुई जानकारी इंटरनेट से ली गई है। हम इस वीडियो में किसी भी दवाई का प्रचार नहीं करते। किसी भी दवाई का उपयोग करने से पहले अपने डॉक्टर से जरूर पूछें। अगर आप इस वीडियो को देखकर किसी दवाई का उपयोग करते हैं और आपको कोई साइड इफेक्ट होता है तो उसमें हमारी कोई जिम्मेदारी नहीं होगी।
Jeevam health tablet vitamin D तीन प्लस के एक आहार अनुपूरक है, जिसमें 5000 आईयू विटामिन डी तीन यानी कि कोलेकैल्सीफेरॉल और 100 एमसीजी विटामिन के दो यानी कि मेनाक्विनोन सात एम के सात का जैवउपलब्ध संयोजन है। विटामिन डी तीन आंतों से कैल्शियम, फॉस्फेट और मैग्नीशियम के अवशोषण में सहायता करता है। सुबह की धूप में कम रहने और खराब आहार विकल्पों के कारण वयस्कों को पर्याप्त विटामिन डी तीन नहीं मिल पाता है। आपके सिस्टम में पर्याप्त विटामिन डी तीन होने से आप ऑस्टियोपोरोसिस को रोक सकते हैं या इसे इसके पहले चरण में ही रोक सकते हैं। विटामिन एम के साथ के रूप में विटामिन के दो आपके हृदय की रक्षा करने और आपकी हड्डियों को लाभ पहुंचाने में मदद करता है। चूंकि विटामिन के दो आमतौर पर मांसाहारी खाद्य पदार्थों और डेयरी उत्पादों में पाया जाता है, इसलिए कई वयस्कों में विटामिन के की गंभीर कमी हो सकती है। चलिए जानते हैं इसके कुछ फायदों के बारे में। एक, ये प्रतिरक्षा को बढ़ावा देने में मदद करता है और शरीर को संक्रमणों से लड़ने में सक्षम बनाता है। दो, यह मूड और ऊर्जा के स्तर को बेहतर बनाने में मदद करता है। तीन, ये शरीर में सूजन को कम करने में मदद करता है। चार, ये हड्डियों को मजबूत बनाए रखने में मदद करता है।
वीडियो को पूरा देखने के लिए धन्यवाद। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को जरूर लाइक करें। साथ ही हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल को ऑल नोटिफिकेशन पर सेट करें।